जय हिंद एंड हेलो गाइस, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel GyanDev Host में। और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन यानी कि HSSC CET 5 November 2022 second shift answer key के बारे में, या फिर ये कह लीजिए कि आपको यहाँ पर सोल्ड पेपर दिया जाएगा। यानी यहाँ पर कोई बकवास नहीं की जाएगी, सिंपली आपको क्वेश्चन एंड उसके जो आंसर है वो आपको दिए जाएंगे। इसलिए आपको वीडियो को पूरा देखना है। एंड अगर आपको किसी क्वेश्चन के आंसर में डाउट लगे तो आप कमेंट के माध्यम से बोल सकते हैं, सभ्य भाषा का इस्तेमाल करते हुए। अब चलिए बात करते हैं इसके बारे में। एंड यहाँ पर मैं आपको एक और चीज़ बता दूं कि अगर आप इसका पीडीएफ लेना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल GyanDev Host को ज्वाइन कर लेंगे इस लिंक के ऊपर जो क्लिक करके, जो कि यहाँ पर आपको GyanDev Host के नाम से दिया है। एंड या फिर आप जो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल लिंक दिया है उसको ओपन करके भी चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ से इसका पीडीएफ डाउनलोड कर पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहले यहाँ पर आपके मैथ के क्वेश्चन है, तो मैथ के क्वेश्चन का आपको डायरेक्टली आंसर बताया जाएगा क्योंकि इसको रीड करने का कोई भी फ़ायदा नहीं है। एक्सप्लेनेशन यहाँ पर आपको नहीं दी जाएगी, यहाँ पर आपको सिर्फ आंसर बताया जाएगा। तो जो आपका पहला क्वेश्चन है आप इसको यहाँ से वीडियो को पॉज करके रीड कर लीजिएगा अगर आप जानना चाहते हैं कि कौन क्वेश्चन क्या है। तो जो इसका राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन फोर यानी कि आठ हज़ार नौ सौ। इसके बाद यहाँ पर सवाल नंबर दो है, आप यहाँ पर इसको रीड करेंगे, मैं आपको रीड करके दिखा देता हूँ। एक बर्तन में 40 लीटर दूध है, इसमें से 4 लीटर दूध निकाल कर उसकी जगह 4 लीटर पानी डाल दिया गया। ऐसा ही कार्य दो बार और किया गया। अब बर्तन में कितना दूध रह गया? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है ऑप्शन टू यानी कि twenty nine point one six litre. सवाल नंबर तीन है कि ए बी सी ए बी से तीस परसेंट अधिक कुशल है, दोनों एक साथ काम करते हुए एक कार्य को पूरा करने में कितना समय लेंगे, जबकि ए अकेला उस कार्य को तेईस दिन में पूरा कर सकता है। तो जो उसका राइट आंसर है वह है आपका ऑप्शन फोर यानी कि थर्टीन डेज। इसके बाद यहाँ पर दोस्तों अगला सवाल आपका फोर्थ है, आप यहाँ पर इसको रीड करेंगे। रीड करने के बाद में जो इसका आंसर आएगा वो है आपका ऑप्शन टू यानी कि सोलह। सवाल नंबर आप पाँच यहाँ से देखेंगे और देखने के बाद में जो इसका हल निकल के आएगा वो है आपका ऑप्शन तीन यानी कि माइनस टू। सवाल नंबर सिक्स आप यहाँ से देखें, आप वीडियो को पॉज करके इसके बारे में अच्छे से जानकारी देख सकते हैं। तो जो इसका राइट आंसर है वह है आपका ऑप्शन ए यानी कि माइनस एक सौ छब्बीस। सवाल नंबर सात आप यहाँ से देखिए, जो इसका राइट आंसर है वह है आपका ऑप्शन तीन यानी कि दो हज़ार छः सौ निवासी। सवाल नंबर दस आपके सवाल नंबर जो आपका आठ है वो आप यहाँ पर देख लीजिए, आपके आठ का जो राइट आंसर होगा वह है आपका ऑप्शन टू यानी कि चार हज़ार छियानवे। सवाल नंबर नाइन आप यहाँ से रीड करेंगे, रीड करने के बाद में जो आपका राइट आंसर आएगा वह है आपका एक लाख सत्तर हज़ार, यानी कि ऑप्शन टू सही है। सवाल नंबर टेन आप यहाँ पर देखें, इसमें जो आपका राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन तीन। सवाल नंबर ग्यारह का राइट आंसर आएगा आपका ऑप्शन ए यानी कि टू होवर्स। और इसके बाद में सवाल नंबर बारह है, एक अस्सी लीटर मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात सात अनुपात तीन है। इस मिश्रण में कितना पानी यानी कि लीटर में डाला जाए जिससे मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात दो अनुपात एक हो जाए? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन तीन यानी कि चार। सवाल नंबर तेरह है, तेरह आप यहाँ पर देखेंगे तो जिसका राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन तीन। सवाल नंबर चौदह का राइट आंसर आएगा ऑप्शन फर्स्ट और सवाल नंबर पंद्रह का राइट आंसर है आपका फोर्थ। इसके बाद यहाँ पर सवाल नंबर 16 है कि यौगिक के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा या फिर से कथन सही है? तो जो इसका राइट आंसर है वो अभी यहाँ पर अवेलेबल नहीं है, माफ़ी चाहता हूँ इसके लिए। सवाल नंबर सेवनटीन आप यहाँ पर देखेंगे जो इसका राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन फोर। सवाल नंबर 18 आप यहाँ पर देखें जो इसका राइट आंसर है, जो कि मैं आपको यहाँ पर रीड करके दिखाता हूँ क्वेश्चन। 68वें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में फीचर फिल्म श्रेणी में किस फिल्म को सामाजिक मुद्दों पर बनी सर्वश्रेष्ठ फिल्म घोषित किया गया? तो जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन फोर यानी कि फ्यूनरल मराठी। सवाल नंबर आपका 19 है यानी कि उन्नीसवां जन आ, ये थोड़ा समझ में नहीं आ रहा कि क्या वर्ड है क्योंकि सही से मैं इसको नहीं पढ़ पा रहा हूँ। एक अवधारणा जिसे फ्रैंक नोटेस्टीन ने 1945 में विकसित किया था, आर्थिक विकास तथा डैश के संबंधों की व्याख्या करती है। तो जिसका राइट आंसर है आपका जन्म तथा मृत्यु दर पर। सवाल नंबर 20 का भी आंसर अभी अवेलेबल नहीं है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। सवाल नंबर 21 है, छोटा नागपुर के पठारी क्षेत्र में निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग अधिकांशतः संकेंद्रित है? तो जिसका राइट आंसर है वो आपका फोर यानी कि लोहा और इस्पात उद्योग। सवाल नंबर 22 है, एक नृत्य मुद्रा में नटराज की कांस्य प्रतिमा का संबंध किससे है? तो राइट आंसर है आपका फोर्थ यानी कि शिव यानी कि शिवा। सवाल नंबर 23 का जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन तीन यानी कि जब पूछे गए मॉड्यूल की व्याख्या न की गई हो। सवाल नंबर ट्वेंटी फोर है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम नहीं है? तो राइट आंसर है आपका माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल। सवाल नंबर ट्वेंटी फाइव है, उस नेटवर्किंग टोपोलॉजी को क्या कहेंगे जहां हर एक संवाद उपकरण एक केंद्रीय नोड से जुड़ा होता है? तो राइट आंसर है आपका टू यानी कि स्टार टोपोलॉजी। सवाल नंबर ट्वेंटी सिक्स है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सेकेंडरी मेमोरी का उदाहरण नहीं है? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन टू यानी कि रीड ओनली मेमोरी। सवाल नंबर ट्वेंटी सेवन आप यहाँ पर देखें और पढ़ें कि भारत के संविधान का अनुच्छेद तीन सौ पचानवे जो संविधान का अंतिम अनुच्छेद भी है, निम्नलिखित में से किसके प्रावधान के बारे में है? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन है आपका तीन यानी कि भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस का निरसन। सवाल नंबर ट्वेंटी एट है आपका नियति के साथ साक्षात्कार भारत की आज़ादी का एक प्रसिद्ध भाषण है जिसे भारत की संविधान सभा के निम्नलिखित में से किस सदस्य ने दिया था? तो राइट आंसर है आपका जे एल नेहरू, यानी कि ऑप्शन तीन। सवाल नंबर 29 है, कठोर सतहों जैसे पत्थर अथवा धातु पर उत्कीर्ण लिखाई के अध्ययन को कहते हैं। तो राइट आंसर है आपका फोर्थ, यानी कि पुराले पुरालेख शास्त्र। सवाल नंबर थर्टी है कि मतदाता जंक्शन का संबंध है, तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन ए, यानी कि मतदाताओं को जागरूक बनाने के लिए भारत निर्वाचन आयोग द्वारा बनाई बनाई गई रेडियो श्रृंखला। सवाल नंबर थर्टी फर्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द आनी प्रत्यय से निर्मित है? तो ऑप्शन ए आपका सही है, यानी कि शिवानी। इसमें यहाँ पर दोस्तों थर्टी फर्स्ट में एक और आपके सामने क्वेश्चन है, आग लिए उपयुक्त पर्यायवाची शब्द नहीं है, तो अनिल इसका ऑप्शन ए राइट आंसर है। इसके बाद में यहाँ पर थर्टी टू आपका क्वेश्चन है, इसमें है कि विराम चिन्ह की दृष्टि से निम्नलिखित वाक्यों में से अशुद्ध वाक्य छांटिए। तो ऑप्शन ए उसने बताया कि वह सुबह सुबह घर छोड़ देंगे, ये आपका राइट आंसर है। इस तरफ आपका थर्टी सिक्स क्वेश्चन है कि उदयाचल शब्द के लिए सर्वाधिक उपयुक्त वाक्यांश है, तो इसका राइट आंसर है आपका सूर्य जिस पर्वत के पीछे से निकलता है। सवाल नंबर थर्टी थ्री है आपका, आप यहाँ पर देखिए इसका जो आंसर है वो अवेलेबल नहीं है, बट थर्टी सेवन का आंसर यहाँ पर दिया है जो कि है आपका अधिकरण तत्पुरुष। सवाल नंबर थर्टी फोर का जो राइट आंसर है वह आपका ऑप्शन फोर यानी कि सदाचार। और सवाल नंबर थर्टी एट का आंसर है आपका दैहिक। सवाल नंबर थर्टी नाइन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द क्रिया का प्रेरणात्मक रूप दर्शाता है? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन तीन यानी कि बिठाना। एंड सवाल नंबर फोर्टी थ्री इस तरफ आपका दिया कि मैं आपका डैश हूँ वाक्य के लिए रिक्त स्थान के लिए कर्तधन का सर्वाधिक उपयुक्त विलोम शब्द चुनिए, तो राइट आंसर है आपका कर्तव्य यानी कि ऑप्शन टू। सवाल नंबर फोर्टी आपका यहाँ पर दिया, निम्नलिखित में से लोकोक्ति का भावार्थ सुसंगत नहीं है, तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन टू यानी कि बहती गंगा में हाथ धोना, असंभव कार्य को संभव करना, ये इसका राइट आंसर है। फिर यहाँ पर दोस्तों सवाल नंबर 44 भी आपका इस तरफ दिया है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है आपका ऑप्शन फोर यानी कि बाढ़ के जल से पूरा घर डूब गया है। सवाल नंबर 41 का राइट आंसर होगा आपका विधेय वाचक। सवाल नंबर 42 यहाँ पर आपको दिया है, क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प तद्भव शब्द का उदाहरण नहीं है, तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन टू यानी कि भक्त। सवाल नंबर 45 है, निम्नलिखित में से कौन सा संधि का एक प्रकार नहीं है, तो इसका राइट आंसर है संवर्ध संधि। सवाल नंबर फोर्टी सिक्स यहाँ पर आपको दिया, जो कि इंग्लिश के क्वेश्चन अब शुरू होते हैं। यहाँ पर आपको एक आ, आ, जो पैसेज है वो दिया है, आप पहले इसको रीड करेंगे। इसको रीड करने के बाद में जो आपका राइट आंसर होगा वो आप यहाँ पर देखेंगे कि इसका राइट आंसर है पहले वाले फोर्टी सिक्स का, ये आपका ऑप्शन फोर यानी कि आर पी एस क्यों। फोर्टी सेवन क्वेश्चन है कि choose the alternative which best express the given sentence in active voice. तो जो उसका राइट आंसर है वो है आपका वी आर रीडिंग इट यानी कि ऑप्शन थ्री सही जवाब है। इस तरफ आपको यहाँ पर 49, uh, 50 एंड 51 के लिए एक पैराग्राफ दिया है, आप इसको रीड करेंगे। इसके बाद में जो आपके आंसर होंगे वो इन्हीं के बेस पर रहेंगे। जैसे कि 49 का जो आंसर है आपको बोला है कि find out a word from the above passage which is the antonym of legal. तो इसका जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन फर्स्ट यानी कि इलीगल। 47 जो क्वेश्चन है इसमें है कि choose the alternative which best express the given sentence in active voice. तो option three we are reading it, जो कि मैं आपको ऑलरेडी माफ़ी चाहता हूँ, मैं आपको इसको पहले ही रीड करके बता चुका हूँ। इसके बाद यहाँ पर आपका 48 क्वेश्चन है। 48 क्वेश्चन आप यहाँ पर पढ़ेंगे, जिसका राइट आंसर है वो आपका फोर्थ यानी कि नो एरर। एंड इस तरफ आपका 49 क्वेश्चन है, इस तरफ आपका 40 है, 50 है, वो आप देखेंगे। इसका जो राइट आंसर है वो है आपका इन, इन ट्रेडिशनल मेडिसिन। 51 का जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन फर्स्ट यानी कि पोचिंग दी ट्रेड। इसके बाद यहाँ पर आते हैं आपके 52 क्वेश्चन पर। 52 क्वेश्चन का जो आपका राइट आंसर है वह है आपका कॉमनली एक्सेप्टेड then. And 56 का आपका राइट आंसर है नैरो। 53 क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका फ्रॉम, जो कि यहाँ पर आप क्वेश्चन रीड कर सकते हैं। एंड 57 क्वेश्चन है कि life history of a man written by himself is called autobiography, यानी कि ऑप्शन फोर राइट आंसर है। सवाल नंबर 53 आपने यहाँ पर जाना, इसका जो राइट आंसर है वो आपका फ्रॉम है। एंड 58 है कि select the word that is most similar in meaning to the given word, तो यहाँ पर ऑप्शन थ्री यानी कि अनइंस्पायरिंग राइट वर्ड है। 54 क्वेश्चन है कि which is which one is the correct indirect narration of the following sentence, he said two and three is five. तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है फोर्थ यानी कि he said that two and three is five, ये आपका राइट आंसर है। 59 question find out the correctly spelled word, तो ट्रेजर्स ये आपका राइट आंसर है। इसके बाद 55 क्वेश्चन है, इसका जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन थ्री यानी कि नोट टू अटेंड। अब यहाँ पर आपका जो 60 क्वेश्चन है कि find out the correctly spelled word, इसका राइट आंसर है आपका फोर्थ। अब आता है यहाँ पर आपका 61 क्वेश्चन, तो 61 क्वेश्चन यहाँ पर है कि हरियाणा में राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद की स्थापना कब हुई, तो राइट आंसर है आपका उन्नीस सौ उनासी। इसके बाद में यहाँ पर आपका आ, सवाल नंबर 62 है, हरियाणा के किस जिले में सरस्वती शुगर मिल स्थित है, तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन है यानी कि यमुना नगर। सवाल नंबर 63 है कि हरियाणा का राज्य पशु कौन सा है, तो राइट आंसर है आपका ब्लैक बक यानी कि काला हिरन। सवाल नंबर 64 है किस किले को हरियाणा के मुख्य द्वार के नाम से जाना जाता है, तो राइट आंसर है आपका फोर्थ यानी कि बहादुरगढ़ का जिला, सॉरी बहादुरगढ़ का किला, माफी चाहता हूँ। सवाल नंबर 65 है हरियाणा डैश के लगभग 300 मील उत्तर में स्थित है, तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन तीन यानी कि कर्क रेखा। सवाल नंबर सिक्सटी सिक्स है हरियाणा में होम रूल आंदोलन के प्रचार का श्रेय जाता है, तो जिसका राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन फोर यानी कि पंडित नेकीराम शर्मा। सवाल नंबर सिक्सटी सेवन है निम्नलिखित में से किसे हरियाणा का ताजमहल कहा जाता है, तो राइट आंसर है आपका शेख चिल्ली टोम्ब यानी कि शेख चिल्ली का मकबरा। सवाल नंबर 68 है, निम्नलिखित में से किस लोक नृत्य का नृत्य रूप का निष्पादन पुरुषों द्वारा नहीं किया जाता है? तो राइट आंसर है आपका लूर यानी कि ऑप्शन थ्री। सवाल नंबर 69 है, पंडित लक्ष्मी चंद का जन्म हरियाणा के निम्नलिखित में से किस गांव में हुआ था? तो राइट आंसर है आपका जंती कला। सवाल नंबर सेवेंटी है, हांसी में स्थित तथा पृथ्वीराज चौहान द्वारा बनाए गए असीगढ़ के किले का निर्माण किस सदी में हुआ? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन थ्री यानी कि बारहवीं सदी। सवाल नंबर सेवेंटी वन है, हरियाणा के किस जिले में साक्षरता दर सबसे अधिक है? तो राइट आंसर है आपका फोर्थ यानी कि गुरुग्राम। सवाल नंबर सेवेंटी टू यानी इकतीस दिसंबर 2017 के दिन हरियाणा में प्रारंभ की गई बीबीवाई योजना का विस्तृत रूप क्या है यानी कि फुल फॉर्म क्या है? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन ए यानी कि भावांतर भरपाई योजना। सवाल नंबर 73 है, हरियाणा में किस वर्ष प्रत्यक्ष लाभ अंतरण डीबीटी योजना का शुभारंभ हुआ? तो राइट आंसर है आपका 2013 यानी कि ऑप्शन फोर। सवाल नंबर 74 है, हरियाणा में प्रति व्यक्ति बिजली की खपत वर्ष 2020-2021 तक बढ़कर कितनी हो गई है? तो राइट आंसर है आपका 1805.45 यूनिट। सवाल नंबर 75 हरियाणा राज्य के बजट वित्तीय वर्ष 2022-2023 में कुल बजट का कितना प्रतिशत पुलिस बल पुलिस क्षेत्र में व्यय के लिए निर्धारित किया गया है? तो राइट आंसर है आपका 6.2 परसेंट। सवाल नंबर आपका जो नेक्स्ट है वो है रोहतक की सोरी बाजार हरियाणा का सबसे बड़ा डैश बाजार है। तो राइट आंसर है आपका क्लॉथ यानी कि कपड़े का। सवाल नंबर आपका इससे अगला जो आता है वो है कि उन्नीस सौ अट्ठावन में राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण पदक लाने वाले पहले कुश्तीबाज कौन है? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन टू यानी कि लीला राम सांगवान। सवाल नंबर नेक्स्ट जो आपका आता है वह निम्नलिखित में से हरियाणा के किस व्यक्तित्व को विज्ञान एवं अभियांत्रिकी के क्षेत्र में 2022 का पद्मश्री सम्मान प्रदान किया गया? तो राइट आंसर है आपका मोतीलाल मदन यानी कि फर्स्ट ऑप्शन सही, फर्स्ट ऑप्शन सही है। इसके बाद हरियाणा में रानी लक्ष्मीबाई अवार्ड किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो राइट आंसर है आपका फोर्थ यानी कि खेल। इस भैंस की किस प्रजाति को ब्लैक गोल्ड ऑफ हरियाणा कहा जाता है? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन टू यानी कि मुर्रा। इसके बाद सवाल नंबर एट्टी फर्स्ट है, उन्नीस सौ तेरह में पंजाब उच्च न्यायालय के मुख्य के पहले मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त पहले भारतीय कौन थे? तो इसका आंसर अवेलेबल नहीं है। 82 क्वेश्चन है, हरियाणा राज्य के पहले वित्त आयोग का गठन कब हुआ? तो राइट आंसर है आपका फोर्थ यानी कि इकतीस मई इकतीस मई उन्नीस सौ चौरानवे। सवाल नंबर 83, एम के गांधी को पलवल रेलवे स्टेशन से किस दिन गिरफ्तार किया गया जब वे रोलेट एक्ट का विरोध करने पंजाब जा रहे थे? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन है यानी कि 10 अप्रैल 1919। सवाल नंबर 84 है, हरियाणा के जिले महेंद्रगढ़ का प्राचीन नाम क्या है? तो राइट आंसर है आपका कानोड़। सवाल नंबर 85 है, शिवालिक की पहाड़ियाँ हरियाणा के किस जिले में नहीं पाई जाती है? तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन टू यानी कि सिरसा। सवाल नंबर 86 यहाँ पर जो इसका राइट आंसर है आप इसको पढ़ेंगे, राइट आंसर आपका आएगा ऑप्शन थ्री यानी कि केवल फर्स्ट और टू निकलते हैं। सवाल नंबर 87 का जो राइट आंसर है वो आपका फोर्थ एंड सवाल नंबर 88 का राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन फर्स्ट यानी कि चाचा यानी कि अंकल। सवाल नंबर 89 का जो राइट आंसर है वो है आपका थ्री यानी कि चार हज़ार एक सौ सत्तानवे। सवाल नंबर 90 का राइट आंसर होगा आपका फोर्थ यानी कि हंड्रेड एंड सवाल नंबर 91 का जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन टू यानी कि friend F R I E N D. सवाल नंबर 92 का जो राइट आंसर आएगा वो है आपका फोर यानी कि C F C W F K V. सवाल नंबर 93 का आपका राइट आंसर होगा फोर्थ यानी कि छः चार तीन एक दो पाँच। सवाल नंबर 94 है, निम्नलिखित में से भिन्न पद कौन सा है? तो राइट आंसर है आपका फोर्थ यानी कि पैसिफिक ओशियन। सवाल नंबर 95 का राइट आंसर है आपका तीन यानी कि पुष्प गुलदस्ता। सवाल नंबर 96 का आंसर है आपका टू यानी कि 624 एंड सवाल नंबर 96 का आंसर होगा आपका ए एंड ई। सवाल नंबर 98 का जो राइट राइट आंसर है वह है आपका continue hard work as hard work always pays यानी कि परिश्रम करना जारी रखें क्योंकि परिश्रम का परिणाम सदैव अच्छा होता है। सवाल नंबर 99 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन तीन एंड सवाल नंबर 100 है, नीचे दिए गए विकल्पों विकल्पों में से लुप्त संख्या का चयन कीजिए जिससे संख्या श्रृंखला पूरी हो सके। तो राइट आंसर आएगा ऑप्शन तीन यानी कि सेवेंटी। तो ये थे दोस्तों आपके HSSC CET 5 November 2022 second shift answer key के बारे में जानकारी। I hope ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। कोई सवाल कोई डाउट रह गया तो आप कमेंट के माध्यम से पूछ लीजिएगा। So thanks for watching and अगर आप चाहते कि मैं कल भी आपके लिए 6 नवंबर वाली आंसर की लेकर के आऊँ इसी प्रकार से, तो आप कमेंट के माध्यम से बता दीजिएगा।